हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में Consumer Protection Act 2019 को कवर करेंगे और ये वीडियो तुम्हारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि तुम्हारे एग्जाम के अंदर Consumer Protection Act 1986 नहीं आ रहा है, Consumer Protection Act 2019 आ रहा है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। Let's begin. Consumer Protection Act 2019। Sir general language में कंज्यूमर कौन है, हम किसको कंज्यूमर कहते हैं, तो देखेंगे क्या कहता है ये कि जो कंज्यूमर है सर वो क्या होता है, किंग होता है। कहां पे? फ्री मार्केट इकोनॉमी में। सर फ्री मार्केट इकोनॉमी में कंज्यूमर क्या है, राजा है, राजा। जो पहले का अप्रोच था कैविएट एम्प्टर का, वो क्या कहता था कि let the buyer be aware. वो क्या कहता था कि let the buyer be aware. पहले के अप्रोच ये कहते थे यार कस्टमर को जागरूक होने दो, है ना, तुम सुनते थे जागो ग्राहक जागो। लेकिन अब ये अप्रोच चेंज हो गया है कैविएट वेंडिटर पर, let the seller be aware. क्योंकि ऐसी समस्या थी ना कि सेलर क्या करते थे, कंज्यूमर कितना भी ध्यान रख ले फिर भी उसके साथ धोखाधड़ी हो जाता था। तो कोर्ट ने क्या सोचा, क्योंकि अब इसको हम चेंज कर देते हैं, क्यों ना सेलर को बी अवेयर रहने को कहा जाए। तो कहता है कि किन किन कारण से हमें Consumer Protection Act की जरूरत पड़ी, क्या क्या होने लग गया था कंज्यूमर के साथ। तो कुछ बातों को हम जानते हैं कि a consumer might be expose to risk due to unsafe product, यानी कंज्यूमर को ऐसे प्रोडक्ट दिए जा रहे थे जो उसके हेल्थ के लिए, उसके प्रॉपर्टी के लिए सेफ नहीं थे। कंज्यूमर जो है वो बैड हेल्थ भी सफर कर रहा था क्योंकि अडल्ट्रेशन हो रहे थे फूड प्रोडक्ट में, मिलावटें जितने ज्यादा होने लगे थे कंज्यूमर बीमार होने लगा था। Might be cheated because of misleading advertisement. Sir consumer को तो एक से एक एडवर्टाइजमेंट दिखाया जाता है, भाई फेयर लवली लगाओ रातों रात गोरा हो जाओ, हाँ ये तेल लो बाल में लगाओ बाल बड़े कर लो। ये जो मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट किया जा रहा था ये धोखा होने लग गया कंज्यूमर के साथ। फिर क्या कहता है, might have to pay higher price when seller engage in over pricing, black marketing etcetera. यानी कंज्यूमर के साथ क्या किया जा रहा था सर, लूटा जा रहा था उसको, है ना। जैसे प्याज के दाम बहुत ज्यादा बढ़ा दिए, तो इस तरह का धोखाधड़ी कंज्यूमर के साथ हो रहा था। तो इन सभी कारणों से क्या देखा कि भैया कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करने की, उसके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने की जरूरत है, इसलिए Consumer Protection Act को लाया गया। नेक्स्ट है features of Consumer Protection Act 2019। यानी सर जो हमारा नया एक्ट आया है इसमें क्या-क्या स्पेशल फीचर्स हैं उसके बारे में बताइए। तो ये जो एक्ट आया ये 20 जुलाई 2020 के अंदर आया। इसके अंदर ई कॉमर्स को भी इंक्लूड किया गया, यानी जो तुम ऑनलाइन शॉपिंग करते हो फ्लिपकार्ट से, मिंत्रा से, अमेजन से, सबको इसके अंदर शामिल किया गया। और डिजिटल प्रोसेस बनाया गया, यानी अगर आप कंप्लेन करना चाहते हो सेलर के अगेंस्ट या आपके साथ कोई धोखाधड़ी हुआ है तो आप ऑनलाइन कंप्लेन कर सकते हो। इवन आपकी अगर मीटिंग है यानी कोर्ट में जाना ना पड़ेगा आपको, आप क्या कर सकते हो ऑनलाइन के थ्रू भी, यानी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू भी आप मीटिंग कर सकते हो।
एस्टेब्लिशमेंट किया गया सेंट्रल consumer protection अथॉरिटी का, यानी प्रीवियस एक्ट के अंदर कोई भी रेगुलेटर नहीं था। जैसे स्टॉक एक्सचेंज को रेगुलेट कौन करता है? SEBI. In the similar process यहाँ पे Consumer Protection Act 2019 को रेगुलेट करने के लिए किसको लाया गया? सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी को लेके आया गया। Strict norms for misleading advertisement, भैया अगर आप ऐसे कोई झूठे एडवर्टाइजमेंट दिखाते हो तो आपके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होगी। इवन जो भी सेलिब्रिटीज हैं वो भी अगर किसी एडवर्टाइजमेंट को दिखा रहे हैं तो उनके ऊपर भी एक्शन लिया जा सकता है, ये ध्यान रखेंगे Consumer Protection Act 2019 के अंदर। Changes in a pecuniary jurisdiction, इसमें क्या कहा गया कि देखो जो नया एक्ट है वो कहता है कि डिस्ट्रिक्ट कमीशन जो होगा वो गुड्स एंड सर्विसेज पे एक करोड़ तक का डीलिंग करेगा, अगर कोई प्रॉब्लम है तो अमाउंट एक करोड़ तक। स्टेट कमीशन एक करोड़ से ऊपर से लेकर दस करोड़ तक डीलिंग करेंगे और नेशनल कमीशन जो है वो दस करोड़ से ऊपर पे डीलिंग करेंगे। तो ये चेंजेस लाया गया इसमें। Alternate dispute resolution through mediation, यानी क्या कहा गया कि भैया कोर्ट में जाने की जरूरत नहीं है, सेलर और बायर को बैठा दिया जाएगा और एक मीडिएटर होगा, इन दोनों में आपस में सुलह करवा देगा। तो इससे क्या होगा कि कंज्यूमर का जो कोई भी प्रॉब्लम था वो जल्दी रिजॉल्व हो जाएगा, कोर्ट में जाना नहीं पड़ेगा, अदरवाइज काफी टाइम लग जाता है केस को सॉल्व होने में। तो एक मीडिएटर को भी इसके अंदर लाया गया। Liability of product manufacturer, service provider and product seller, यहां पे क्या कहा गया कि आप अगर कोई सामान लेते हो मान लो अमेजन से, तो अमेजन वाला ये नहीं कह सकता कि भैया मैं सामान तो सिर्फ सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूं, यहां पर आप दुकान वाले को पकड़े तो भैया जिसने प्रोडक्ट बनाया है, जो सर्विस दे रहा है वो, और जो प्रोडक्ट को बेच रहा है वो, सबकी यहां जिम्मेदारी शामिल कर दी गई है। पर्सनल इंफॉर्मेशन इज सेफ, कहा गया कि आप किसी वेबसाइट से कुछ चीजें खरीदते हो तो आपको अपनी इंफॉर्मेशन डालनी पड़ती है जब आप एंटर होते हो, तो आपका जो पर्सनल इंफॉर्मेशन है वो किसी को भी वो शेयर नहीं करेंगे। गवर्नमेंट को कर सकते हैं कि भैया गवर्नमेंट को इंफॉर्मेशन अगर चाहिए होगी तो दे देते हैं, लेकिन उसमें भी स्पेशल सर्कमस्टांसेस होता है। Complaint can be filed in a consumer court where the complainant reside और वर्क। पहले क्या होता था कि जहां पर सेलर है आप वहीं पर कंप्लेंट कर सकते हैं, लेकिन अब बायर जहां पर काम रहता है, जहां पर वो काम कर रहा है, आप वहां पर क्या कर सकते हो, उस जगह पर कंप्लेंट जो है बायर कर सकता है, कोई भी दिक्कत नहीं है। इफ सेलर फाउंड गिल्टी, तो क्या करते हैं भैया, अगर सेलर गिल्टी फाउंड होता है तो उसका लाइसेंस कैंसिल कर देंगे दो साल के लिए पहले बार में, और सेकेंड टाइम में उसका लाइसेंस परमानेंट जो है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। ठीक है सर, अगर आप गुड्स की कंप्लेन लेके जा रहे हो, अगर आपका सामान पांच लाख तक है तो कंप्लेंट फी नील है, लेकिन अगर उससे ऊपर है तो चार्जेस दो सौ रुपए से लेकर सेवेंटी फाइव हंड्रेड तक हो सकते हैं।
Consumer protection act 2019 ये एक्सटेंड है होल ऑफ इंडिया के अंदर और ये एप्लीकेबल होता है सभी पर, चाहे वो बिजनेस मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस हो या फिर कोई ट्रेडर हो या फिर सप्लाई कर रहा हो किसी गुड्स का या कोई सर्विसेज को प्रोवाइड कर रहा हो, जिसमें ई कॉमर्स को भी क्या किया गया, इंक्लूड कर लिया गया है। ई कॉमर्स भी इसके अंदर क्या है, शामिल है। नेक्स्ट है कि कंज्यूमर कौन होते हैं सर। तो कंज्यूमर अगर मैं जनरल लैंग्वेज में बोलूं तो कंज्यूमर वो पर्सन है जो गुड्स को यूज करता है या फिर वो कंज्यूम करता है। गुड्स को यूज करने का मतलब मैं मार्केट में गया, लैपटॉप खरीद के लाया और लैपटॉप को यूज करता हूं, ठीक है, ठीक है सर। या फिर मैं कोई सर्विसेज को अवेल करता हूं। जब मैं लैपटॉप खरीदने गया तो मैंने टैक्सी बुलाया, तो टैक्सी में बैठ के गया तो मैंने क्या किया, वो सर्विसेज को अवेल किया, ठीक है। लेकिन consumer protection act के अकॉर्डिंग कंज्यूमर क्या डिफाइन करता है, कंज्यूमर की क्या डेफिनेशन है? वो कहता है कि any person who buy goods for consideration, means consideration का मतलब सर बदले में क्या दे रहा है, समथिंग इन रिटर्न। तो मैं मार्केट में गया, मैं एक पर्सन हूं, मैं मार्केट में गया, लैपटॉप खरीद के लाया, बदले में क्या दिया, पैसा दिया, तो यानी मैंने गुड्स खरीदा कंसिडरेशन के बदले में, ठीक है। विच हैज बीन पेड, हो सकता है मैं पैसा दे के आया हूं या फिर प्रॉमिस किया हूं कि भैया बाद में दे दूंगा, या फिर और partly paid and partly promise, ऐसा भी हो सकता है कुछ पैसा दे के आया हूं और कुछ पैसा बाद में दूंगा। और under any scheme of deferred payment, यानी डेफर्ड पेमेंट यहां पे क्या है कि मैं उसको इंस्टॉलमेंट में धीरे धीरे करके पैसा दूंगा फ्यूचर में, ठीक है sir. It includes any user of goods. देखो ऊपर तो क्या बोला, वो पर्सन जो गुड्स को खरीदता है कंसिडरेशन के बदले में, यानी पैसा दे भी दिया हो, प्रॉमिस किया हो, या कुछ दिया हो, कुछ प्रॉमिस किया हो, या इंस्टॉलमेंट बेसिस पे दे रहा हो, ठीक है। एक बात तो समझ आ गई। दूसरा ये भी कहता है कि वो व्यक्ति भी कंज्यूमर कहलाएगा जो गुड्स को यूज करता है when such use is made with the approval of the buyer. मान लो मैं लैपटॉप को यूज करता हूं, ठीक है, अपने पढ़ाई के लिए, लेकिन लैपटॉप को कौन लेके आए, पापा लेके आए, तो गुड्स खरीदा किसने, कंसिडरेशन किसने पे किया, पापा ने, लेकिन यूजर कौन है, मैं हूं, लेकिन मैं लैपटॉप को यूज कर रहा हूं पापा से पूछकर, जब भी मैं भी क्या कहलाऊंगा, कंज्यूमर कहलाऊंगा, पापा भी कंज्यूमर कहलाएंगे, right. But does not include a person who obtain goods for resale और एनी कमर्शियल पर्पस।
अगर सर मैं लैपटॉप को खरीद के ला रहा हूं अपनी दुकान में बेचने के लिए, तब मैं कंज्यूमर हूं? नहीं। अगर मैं लैपटॉप को खरीद के ला रहा हूं रीसेल पर्पस के लिए या कमर्शियल पर्पस के लिए, तब मैं कंज्यूमर नहीं हूं। ध्यान रखेंगे। यहां पर जो कमर्शियल पर्पस है इस पे आपको बहुत गहराई में एक बात समझनी है। क्या सर? देखो, मान लो आपने देखा होगा टेलर को, वो टेलर क्या करता है कि टेलरिंग मशीन लेके आता है और उससे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करता है, मींस वो खुद कारोबार करता है, मशीन लाता है, कपड़े वगैरह सिलता है और पैसा कमाता है। तो क्या वो जो टेलर अपनी मशीन लेके आया है, सिलाई मशीन लेके आया है, तो क्या वो टेलर कंज्यूमर कहलाएगा? यस, वो कंज्यूमर कहलाएगा। वो कमर्शियल पर्पस में नहीं आ रहा। क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कर रहा है। याद रखना, कमर्शियल पर्पस के अंदर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट नहीं आता। ठीक है, मैं अगर ड्राइवर हूं, मैं अपनी कार खरीदता हूं और कार चलाकर मैं पैसा अर्न करता हूं, तो मैं कमर्शियल पर्पस के अंदर नहीं आता। लेकिन वही रिलायंस, रिलायंस ने क्या किया, दस टेलरिंग मशीन खरीद लिया, दस लोगों को बैठा दिया, और खुद तो एम्प्लॉयमेंट नहीं है ना वो, क्योंकि उसका अलग-अलग बिजनेस है सर। वो उसने क्या किया, मशीनें खरीद लिए, छोड़ दिए, तो उसने सेल्फ एम्प्लॉयमेंट नहीं किया, तो वो कंज्यूमर नहीं है। रिलायंस फिर वहां पे कंज्यूमर नहीं है, मुकेश अंबानी जी वहां पे कंज्यूमर नहीं है। लेकिन मैं खुद खरीद रहा हूं, खुद ही काम कर रहा हूं, मैं सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में हूं उस टाइम, तो मैं कंज्यूमर कहलाऊंगा। इस बात का आप ध्यान रखेंगे। तो देखो मैंने लिख के दिया ये बात, commercial purpose does not include use by a person of goods bought and used by him and services availed by him exclusively for the purpose of earning his livelihood. अगर मैं जो मशीन है वो खरीद रहा हूं अपने लाइवलीहुड को अर्न करने के लिए, जिसमें मैं क्या कह रहा हूं, by means of self employment, यानी मैं सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हो रहा हूं वहां पर, तब मैं कंज्यूमर कहलाऊंगा। लेकिन अगर मैं कोई चीज खरीद रहा हूं रीसेल पर्पस के लिए या अपने बिजनेस में यूज हो रहा है पर मैं सेल्फ एम्प्लॉयमेंट नहीं हूं वहां पे, तब मैं कंज्यूमर नहीं कहलाऊंगा। सर अगर मैं किसी चीज को फ्री में खरीद रहा हूं तो मैं कंज्यूमर कहलाऊंगा? नहीं, कंसिडरेशन होना जरूरी है। ठीक है सर। सर अगर मैंने कोई चीज यूज किया without the approval of buyer, तब मैं कंज्यूमर कहलाऊंगा? नहीं कहलाऊंगा। अप्रूवल होना जरूरी है, कंसिडरेशन होना जरूरी है। रीसेल पर्पस के लिए लिया कंज्यूमर नहीं कहलाओगे, कमर्शियल पर्पस के लिए कंज्यूमर नहीं कहलाओगे, लेकिन कंज्यूमर के कमर्शियल पर्पस के अंदर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट एक्सक्लूड है, ये बात तुम ध्यान रखोगे। तो ये तो मैंने समझाया तुमको गुड्स के केस में, ऐसा ही हो सकता है सर्विसेज के केस में। सर्विसेज में क्या कहता है कि अगर कोई व्यक्ति हायर करता है या अवेल करता है एनी सर्विसेज और फॉर अ कंसिडरेशन, ठीक है, यहाँ पे फॉर अ कंसिडरेशन अगर वो कोई भी सर्विसेज को अवेल करता है, लाइक फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला कि मैंने क्या किया, मैंने कोई टैक्सी हायर किया और टैक्सी में बैठ के मार्केट तक जा रहा हूं, तो मैंने क्या किया, सर्विस को अवेल किया और उसको बदले में क्या दिया मैंने, पैसा दिया। तो यहां पे भी आ सकता है वही बात, which has been paid और प्रॉमिस्ड, दे दिया या बाद में बोला दूंगा, या पार्टली पे कर दिया या पार्टली प्रॉमिस कर दिया, और under any scheme of deferred payment, future में ईएमआई पे दूंगा। ठीक है sir. It includes any beneficiary of services when such services are availed of with the approval of the person concerned. इसका मतलब क्या समझो कि तुम्हारे पेरेंट्स ने मुझे हायर किया, बोला कि सर आप मेरे बच्चों को पढ़ाना, तो पेरेंट्स ने मुझे पे किया, बट सर्विस अवेल कौन करेगा, आप लोग अवेल करोगे। तो आपने जो सर्विस अवेल किया है with the approval of your parents, तो भी क्या है, आप भी क्या कहलाओगे, कंज्यूमर कहलाओगे, क्योंकि आपने सर्विसेज अवेल किया है। तो सर्विसेज के केस में भी सेम बात है, अगर आपने कोई सर्विसेज लिया कंसिडरेशन के बदले में, जो आपने पे कर दिया हो या प्रॉमिस किया हो या पार्टली पेड है, पार्टली प्रॉमिस है या डेफर्ड पेमेंट में, ठीक है। अगर कोई सर्विसेज आपने लिया हो with the approval of buyer, use किया मींस अवेल किया हो with the approval of buyer, तब भी आप क्या कहलाओगे, कंज्यूमर कहलाओगे। ठीक है sir. But does not include a person who avail of such services for any commercial purpose. अब यहां पे ध्यान देना है क्या सर, अगर बच्चा मैंने टेलरिंग मशीन खरीदा, गुड्स लिया, समझा दिया मैंने, कमर्शियल पर्पस में मैं नहीं आऊंगा क्योंकि मैं सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में। सर अगर मैंने टेलरिंग मशीन लिया, मैं खुद भी सिलाई कर रहा हूं, मेरे पास काम ज्यादा आ रहा है, मैंने दो बंदे और हायर कर लिए, उनसे सर्विसेज ले रहा हूं, तो मैं कंज्यूमर कहलाऊंगा? यस, तब भी मैं कंज्यूमर कहलाऊंगा, क्योंकि मेरा यार छोटा सा काम है, मैं सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कर रहा हूं, साथ में सर्विसेज अवेल कर रहा हूं, ठीक है। लेकिन वही सर अगर रिलायंस ने, वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट नहीं था वहां पे मुकेश अंबानी जी, उसके तो बहुत बड़े बड़े कारोबार है भाई साहब, उसने क्या किया, टेलरिंग मशीन दस खरीदी, दस लोगों को बैठा दिया, वहां पे वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट नहीं थे, ठीक है। इसलिए रिलायंस जो है यहाँ पे, मुकेश अंबानी जी जो है यहाँ पे, तो ये कंज्यूमर यहाँ पर नहीं कहलाएंगे, पर मैं कंज्यूमर यहाँ पर कहलाऊंगा क्योंकि मैं सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में हूं, ठीक है सर। तो ये बात हमें समझ आ गया कि कंज्यूमर कौन है, और ये याद रखना, ये ऑफलाइन भी खरीदारी किया है मैंने या ऑनलाइन किया है, दोनों ही इसके अंदर क्या होते हैं, शामिल होते हैं। तो अगर कंक्लूड करूं मैं, तो हर वो पर्सन कंज्यूमर है जिसने गुड्स को खरीदा है कंसिडरेशन के लिए, हर वो पर्सन जिसने सर्विसेज लिया है कंसिडरेशन के लिए, वो पेड कर चुका है, प्रॉमिस किया है, या पार्टली पेड है, पार्टली प्रॉमिस्ड है, या डेफर्ड पेमेंट में। मैंने कोई गुड्स या सर्विसेज को यूज किया है, गुड्स को या सर्विसेज को अवेल किया है with the approval of buyer, तब भी मैं क्या हूं, कंज्यूमर हूं। लेकिन अगर मैंने रीसेल पर्पस के लिए कोई सर्विसेज या गुड्स को लिया है, या कमर्शियल पर्पस के लिए तो मैं कंज्यूमर नहीं हूं, लेकिन कमर्शियल पर्पस के अंदर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट एक्सक्लूड है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। और ये ऑफलाइन लिया हो चाहे ऑनलाइन लिया हो, दोनों इसके अंदर शामिल है। नेक्स्ट आता है कि sir who can file a complaint, यानी आपको ये पता चल गया कि कंज्यूमर कौन है। अब कभी कोई दिक्कत हुई गुड्स एंड सर्विसेज के अंदर तो कंप्लेन कौन फाइल कर सकता है? तो हम यहाँ देखेंगे कि कंप्लेन कौन-कौन फाइल कर सकते हैं। सबसे पहला कि कोई भी कंज्यूमर कंप्लेन फाइल कर सकता है। कंज्यूमर कौन होता है ये मैंने आपको बता दिया। एनी रजिस्टर्ड कंज्यूमर एसोसिएशन, जैसे आपने देखा होगा कि महिलाओं के साथ अगर कोई दिक्कत आती है तो महिला समिति उनके पक्ष में होती है ना, उनके अगर उनके कोई राइट्स को वायलेट कर रहा है, कोई भी समस्या होती है तो उनके पक्ष में खड़ी होती है। इन द सिमिलर मैनर कि कंज्यूमर एसोसिएशन भी होते हैं कि अगर कंज्यूमर के साथ कोई दिक्कत है तो ये उनके बिहाफ पर बोलते हैं, उनके बिहाफ पर फाइट करते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट ये भी क्या कर सकते हैं, कंप्लेंट कर सकते हैं, क्योंकि ये भी तो गुड्स एंड सर्विसेज लेते हैं भाई। One or more consumer on behalf of numerous consumer having the same interest. मान लो मैंने कुछ दुकान से खरीदा, किसी दुकान से वहां खरीद के लेके आया कुछ, मेरे पेट में दर्द हो गया, पड़ोसी भी गया मेरा, वो भी खरीद के लाया वही चीज, उसके भी पेट में दर्द हो गया। यार तो कॉमन प्रॉब्लम थी, हम लोग मिलके भी क्या कर सकते हैं, कंप्लेन फाइल कर सकते हैं, one or more consumer. A legal heir और representative of a deceased consumer, यानी कोई कंज्यूमर मर गया है तो उसके बिहाफ पर जो उसका लीगल हायर है या रिप्रेजेंटेटिव है वो भी कंप्लेन कर सकता है। अगर कोई माइनर है तो माइनर के केस में उसके पेरेंट्स या जो लीगल गार्जियन होंगे वो क्या कर सकते हैं, कंप्लेन फाइल कर सकते हैं। नेक्स्ट है रिलीफ या remedies available under consumer protection act 2019। अब देखो तुम्हें ये पता चल गया कि कंप्लेन कौन कर सकता है, तो जिन्होंने जो कंप्लेन किया है तो कंप्लेन के बदले में उनको क्या-क्या रेमेडीज मिल रहा है अंडर consumer protection act 2019, हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो मान लो आपने कंज्यूमर कोर्ट में कंप्लेन कर दिया और कंज्यूमर कोर्ट सेटिस्फाइड है about the genuineness of the complaint, यानी कंज्यूमर कोर्ट को ये लगा कि आपने जो कंप्लेंट किया है मेरे खिलाफ वो कंप्लेंट बिल्कुल जेन्युइन है, तो उस केस के अंदर मुझे जो है कंज्यूमर कोर्ट क्या करेगी, कुछ डायरेक्शंस इशू करेगी। कोई एक डायरेक्शन भी हो सकता है या एक से ज्यादा भी हो सकता है। तो क्या है पहला, for removing the defect in goods और डेफिशिएंसी इन सर्विसेज, यानी आपसे जो मैंने गुड्स खरीदा है या सर्विसेज खरीदा है, मान लो मैं गया किसी शोरूम में कोई मोबाइल फोन खरीदा तो मुझे एक साल का वारंटी मिलता ही है, तो अगर उसमें कोई डिफेक्ट आया तो उस डिफेक्ट को ठीक करके वो देते हैं, ठीक है। या फिर for replacing the defective product with a new one, चाहे फिर वो नया प्रोडक्ट ही मुझे देते हैं।
For refund of the price for the product और the charges paid for the services. तो जो भी सर्विसेज या गुड्स मैंने खरीदे हैं उसके प्राइस जो है, अगर गुड्स खरीदा है तो उसका प्राइस रिफंड हो जाएगा, या जो सर्विसेज अवेल किया है वो सर्विसेज जो अवेल किया है उसका जो पैसा है वो मुझे रिफंड कर दिया जाएगा। For reasonable amount of compensation for any loss और injury suffered by the consumer due to the negligence of the opposite party. यानी जो सामने वाली पार्टी है उसके गुड्स से, उसका जो गुड्स खरीदा है मैंने या उससे जो सर्विस लिया मैंने, उसके कारण अगर मुझे कोई लॉस या इंजरी होता है तो उसके कारण जो मुझे नुकसान हुआ है वो मुझे वो पे करेगा। For discontinuing the unfair restrictive trade practices and not to repeat it in the future. जो भी कस्टमर के साथ जिस तरह का धोखाधड़ी हो रहा है उस चीज को डिसकंटिन्यू किया जाएगा। Not to offer hazardous goods for sale. मान लो आप तेजाब बेच रहे हो तो खतरे का काम है बिल्कुल, तो आप इस तरह का गुड्स ऑफर नहीं करोगे, ये बताया गया इसके अंदर। फिर उसको क्या बोलता है भैया, आगे से मत बेचना ऐसी चीजें, और साथ साथ क्या बोलता है, to withdraw the hazardous goods from sale. जितने भी तेजाब उसके पास रखे हैं उसको सरकार उठा ले रही है, डिस्ट्रॉय कर रही है, खत्म करने को। मैगी के केस में हुआ था ना, जितने मैगी थे वो ले लिए थे। To cease manufacture of the hazardous goods, ये भी ध्यान रखती है सरकार कि भैया आगे से वो उस चीज की मैन्युफैक्चरिंग ही नहीं कर पाए, मैन्युफैक्चरिंग ही खत्म कर देती है ऐसी चीजों का। To pay an amount not less than 5% of the value of the defective goods or defective services provided to be credited to the consumer welfare fund or any other organization person to be utilized in a prescribed manner. कहता है कि आपको अमाउंट पे करना है जो कि कितना होगा, 5% से कम नहीं होना चाहिए। मींस आपके पास जो डिफेक्टिव गुड्स थे, मान लो जो आपके पास तेजाब रखे हुए थे, मान लो अगर वो 1 करोड़ के रखे हुए थे तो कम से कम 1 करोड़ का 5% यानी 5 लाख रुपए आप क्रेडिट करोगे, किसमें, कंज्यूमर वेलफेयर फंड में या किसी अदर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। क्यों करना है भैया, सरकार क्या करेगी इस पैसे का, ये कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन क्या करेगी, ये भाई उस पैसे को इस्तेमाल करेगी किस चीज के लिए, जो कंज्यूमर को एजुकेट करने में खर्चा आता है उस तरह की चीजों पे ये इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। For issuing corrective advertisement to neutralise the effect of a misleading advertisement. तो कहता है कि जो आपने गलत एडवर्टाइजमेंट कर रखा है उसको सही करो ताकि जो आपका गलत एडवर्टाइजमेंट है उसका इफेक्ट न्यूट्रलाइज हो जाए।
To pay adequate cost to the appropriate party. Like मैं क्या था, मुझे नुकसान हुआ किसी गुड्स को खरीदने से या सर्विसेज को अवेल करने से, तो मैंने जो केस डाला है तो उसमें भाई मेरा आने जाने का खर्चा हुआ होगा, वकील का खर्चा हुआ होगा। तो यहाँ पर कंज्यूमर कोर्ट क्या डायरेक्शन देती है कि जो ये मेरे खर्चे हुए हैं वो मुझे पे किए जाएँगे, किसके द्वारा, जिसके कारण मुझे ये नुकसान हुआ है। तो to pay adequate cost to the appropriate party. तो ये सारे रिलीफ आपको यहाँ रेमेडीज आपको मिलते हैं consumer protection act 2019 के द्वारा। नेक्स्ट है consumer राइट्स, यानी consumer protection act कंज्यूमर को क्या-क्या राइट्स देते हैं। तो छह राइट्स मिलते हैं consumer protection act के द्वारा एक कंज्यूमर को। सबसे पहला क्या है, राइट टू बी इन्फॉर्म्ड, यानी मैं एक कंज्यूमर हूं, मैं किसी शॉप पे जाता हूं कोई चीज खरीदने या कोई सर्विसेज को अवेल करने के लिए, तो मुझे क्या दिया जाएगा, कंप्लीट और करेक्ट इंफॉर्मेशन दिया जाएगा। जो भी प्रोडक्ट या सर्विसेज मैं ले रहा हूं उसको खरीदने से पहले, उसको अवेल करने से पहले मुझे उसके बारे में कंप्लीट और करेक्ट इंफॉर्मेशन दिया जाएगा। कैसी इंफॉर्मेशन सर? जैसे भाई प्रोडक्ट के अंदर क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स मिले हुए हैं, डेट ऑफ मैन्युफैक्चर कब बनाया गया, कब वो प्रोडक्ट एक्सपायर हो जाएगा, कितने का वो प्राइस क्या है उस प्रोडक्ट का, कितने का वो प्रोडक्ट है, ठीक है, उसको कैसे यूज करना है उसके बारे में डायरेक्शन, कितने टाइम का वारंटी पीरियड है, और क्या कोई वर्कशॉप ऑर्गेनाइज कराया जाता है इस प्रोडक्ट कंपनी के द्वारा जिसमें हमें पता चले कि हमें इस प्रोडक्ट को कैसे यूज करना है, है ना, उनके बारे में पता चले। तो इसी के कारण भी क्या होता है, जो राइट टू बी इन्फॉर्म्ड है, इसी राइट के कारण जो हमारी इंडिया है इसमें जो गवर्नमेंट है वो उनका जो कानून है वो क्या कहता है कि भैया हर एक मैन्युफैक्चरर को ये सारी इंफॉर्मेशन प्रोडक्ट के पैकेजिंग पे उसके लेबल पर लगाना है, बताना है। तो एग्जाम में अगर तुमसे क्वेश्चन पूछ लिया कि किस राइट के अकॉर्डिंग, कंज्यूमर के किस राइट के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट पे सारी इंफॉर्मेशन लिखी हुई होती है, तो आप क्या बोलोगे, right to be informed. Next right है राइट टू सेफ्टी। तो ये राइट क्या कहता है कि consumer have the right to be protected against the marketing of goods and services which are hazardous to life and property. यानी कंज्यूमर की सेफ्टी बहुत जरूरी है। कंज्यूमर को मार्केट में जो भी सामान दिया जा रहा है वो सही होना चाहिए, उसके लाइफ को, उसके प्रॉपर्टी को नुकसान ना करे, ऐसी चीज होनी चाहिए। तो अगर कंज्यूमर के साथ कोई भी धोखाधड़ी हो रहा है, कुछ भी ऐसा दिया गया उसको जिससे उसकी लाइफ या प्रॉपर्टी पे नुकसान हो सकता है, तो वो क्या होगा, वो इस राइट का वायलेशन होगा। तो कहता है कि any practice of seller which can risk the life of a buyer is against this right.
कुछ एग्जाम्पल क्या दिए गए यहाँ पे कि जो प्रोडक्ट कंज्यूमर को बेचा जा रहा है वो किसी भी डिफेक्ट में शामिल नहीं होना चाहिए, डिफेक्ट फ्री होना चाहिए। Services should be provided by well trained professionals. Like मैं कोई सर्विस ले रहा हूँ, लाइक मैं बीमार हूँ, जो डॉक्टर है मुझे इलाज कर रहा है, तो यार उस डॉक्टर को पता होना चाहिए उस बीमारी के बारे में। कोई भी ऐसे उठ के डॉक्टर ना बन के मेरा इलाज ना कर दे तो वो मेरे लाइफ के बारे में रिस्क ले रहा है, तो इस तरह की चीजें नहीं होनी चाहिए। बेंच मार्किंग होना चाहिए प्रोडक्ट के अंदर। लाइक कहता है कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के अंदर आई एस आई का बेंच मार्किंग होना चाहिए, जो कि एश्योर कराता है कि ये प्रोडक्ट अच्छा है। थर्ड राइट क्या है? राइट टू चूज। ये राइट क्या कहता है कि भैया कंज्यूमर गया मार्केट के अंदर, अब उसको जो भी गुड्स एंड सर्विसेज जैसा भी लेना है तो उसको उसकी मर्जी चलेगी, जो भी गुड्स वो चूज करना चाहे वो चूज कर सकता है। सेलर जो है उसको जबरदस्ती नहीं कर सकता यही लेना है, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। तो ये कहता है कि इस राइट के according consumer has the right to select the product from variety of product which suit his और हर रिक्वायरमेंट। तो कंज्यूमर को बहुत सारे चीज दिखाए जाएंगे, कंज्यूमर उस सारे वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट में से जो भी उसको अच्छा लगेगा वो चूज कर सकता है। सेलर उसके साथ बहस नहीं कर सकता कि यही लो, उसको फोर्स नहीं कर सकता। Marketer should offer a variety of product in term of, जैसे मार्केटर जो होंगे, जो तुम्हारे सेलर होगा वो तुमको अलग-अलग क्वालिटी के प्रोडक्ट दिखाएगा, अलग-अलग ब्रांड के प्रोडक्ट दिखाएगा, अलग-अलग प्राइजेस के दिखाएगा, साइजेस के दिखाएगा। तो उसमें से तुम क्या करोगे, जो तुम्हारी मर्जी है उस प्रोडक्ट को तुम चूज कर सकते हो। फिर कहता है कि जो मोनोपोलिस्ट है मार्केट के अंदर क्या होते हैं, जो मोनोपोलिस्ट लोग होते हैं, क्योंकि भाई उनको ना अलग ही घमंड होता है कि मैं मोनोपोलिस्ट हूं, मेरा रुतबा है मार्केट में। तो कहता है ये राइट कि भैया मोनोपोलिस्ट तुम भी कंज्यूमर को क्या करोगे, राइट क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट दोगे रीजनेबल प्राइस पे। तुम अपने मोनोपोलिस्ट होने का फायदा नहीं उठा सकते कि कंज्यूमर को लूट लोगे, तुम ऐसा नहीं कर सकते। नेक्स्ट आता है राइट टू बी हर्ड। अब भाई कंज्यूमर ने सामान खरीद लिया, इंफॉर्मेशन ले लिया, है ना, उसने सारा इंफॉर्मेशन गेन करने के बाद सामान परचेज भी कर लिया चूज करने के बाद। अब उसको क्या है, कोई दिक्कत आ गई तो अब वो कंप्लेन करेगा ना, तो भाई उसका कंप्लेन सुनने के वाला भी तो होना चाहिए कोई। तो इसीलिए उनको राइट दिया गया कि भैया कंज्यूमर अगर तुम्हें कोई दिक्कत है तो तुम्हारी परेशानियों को सुना जाएगा, तुम कंप्लेन फाइल कर सकते हो अगर तुम डिससेटिस्फाइड हो किसी भी गुड्स या सर्विसेज से जो तुमने खरीदा है, ठीक है। तो किसको कंप्लेन कर सकते हो, जिससे तुमने खरीदा है, कंसर्न ऑर्गेनाइजेशन को तुम कंप्लेन कर सकते हो, ठीक है। अप्रोप्रिएट फॉर्म में तुम कंप्लेन कर सकते हो, डिस्ट्रिक्ट कमीशन, स्टेट कमीशन या नेशनल कमीशन के अंदर, ठीक है। या फिर कोई अदर बॉडी को भी तुम कंप्लेन कर सकते हो जिस जो गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है। और आज के टाइम पे क्या होने लगा, कि जो सर्विस प्रोवाइडर हैं, लाइक अगर मैं बात करूं कॉल सेंटर वगैरह, उनका खुद का होने लगा कि कंज्यूमर को कोई भी दिक्कत होती है वो कॉल कर लेते हैं। लाइक लैपटॉप में अगर मुझे कोई दिक्कत है, मैं कॉल सेंटर पे फोन करता हूँ कि हाँ मेरे को लैपटॉप में ये दिक्कत आ रही है, तो उनके जो टेक्नीशियन होते हैं वो उसको सॉल्व कर देते हैं। तो आजकल क्या होने लगे, बहुत सारे बिजनेस फर्म ने अपने ओन कंज्यूमर ग्रीवेंसेस सेल्स को ओपन कर लिया है। नेक्स्ट है राइट टू सीक रिड्रेसल। इसका मतलब क्या होता है कि जब भाई कंज्यूमर ने क्या किया, अपनी जो कंप्लेन थी वो दर्ज कर दिया, उसने कंप्लेन दे दिया, अब उस कंप्लेन के बदले उसको क्या रेमेडीज मिलेंगे, उस कंप्लेन का क्या सोल्यूशन मिलेगा, उसके बारे में बात करता है कि भैया कंज्यूमर आप टेंशन ना लो, आपको रेमेडीज दिया जाएगा। तो जैसे ही कंज्यूमर ने अपना कंप्लेन रजिस्टर कर दिया तो उसको इस तरह के कुछ रेमेडीज मिल सकते हैं जो हमने प्रीवियस डिस्कस किया था, जैसे उसको रिप्लेसमेंट मिल सकता है, डिफेक्ट को रिमूव कर दिया जाएगा, कंपनसेशन मिल सकता है, या उसके प्राइस को रिफंड किया जाएगा। नेक्स्ट है राइट टू कंज्यूमर एजुकेशन। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट राइट आता है यार, कंज्यूमर को ना आजकल पता ही नहीं है कि उसके क्या राइट्स हैं। हम कहीं भी जा रहे हैं, दुकान वाले से पूछा कि भैया बताना ये कितने का, भाई तेरे को लेना है ले ले, दिमाग मत खराब कर। वो झट से बोलता है भैया हमारा अधिकार है, आपको इंफॉर्मेशन देना पड़ेगा। तो कंज्यूमर कब बोल सकता है ये बात, जब उसको अपने राइट्स का नॉलेज होगा। तो हमें यहाँ पे कंज्यूमर के जो एजुकेशन उसको एजुकेट करना, मीन्स कंज्यूमर के जो राइट्स हैं इनके बारे में, कंज्यूमर क्या क्या रेमेडीज अवेलेबल कर सकता है, इसके बारे में हमको उनको एजुकेट करना है। तो यहाँ पर यही कहा गया है कि consumer have right to get education about their various rights and remedies available. जैसे अब ये कैसे एजुकेट किया जाता है उनको, उनको एडवर्टाइजमेंट के थ्रू, जागो ग्राहक जागो, है ना। जैसे हम तुमको बार बार एजुकेट करते हैं ना, पढ़ो बच्चों पढ़ो, है ना, तो तुमको हम बार बार बोलते हैं पढ़ो बच्चों पढ़ो, टर्म टू आ चुका है, है ना, इस तरह से। तो consumer education in school curriculum, आजकल जैसे तुम्हारे करिकुलम के अंदर consumer protection act डाला गया है तो तुम इससे एजुकेट हो रहे हो ना, तो इस तरह से एक कंज्यूमर को क्या किया जाता है, एजुकेट किया जाता है। तो ये सारे राइट्स थे तुम्हारे consumer protection act ने जो तुमको दिया है। नेक्स्ट है कंज्यूमर रेस्पॉन्सिबिलिटीज। अभी हमने consumer राइट्स को देखा, अब हम जानते हैं कि कंज्यूमर आपको कोई भी चीज जब आप खरीद रहे हो या कोई भी सर्विसेज को आप अवेल कर रहे हो तो आपकी भी क्या-क्या रेस्पॉन्सिबिलिटीज है। खरीदने से पहले आप अपने आप रेस्पॉन्सिबल जरूर रहें, इन इन बातों का आपको ध्यान जरूर रखना है। तो वो क्या-क्या बातें हैं जरा देखते हैं। Be aware about various goods and services available in the market so that an intelligent and wide choice can be made. यानी इसका मतलब क्या है कि मार्केट में ना एक सामान, मुझे लैपटॉप चाहिए तो बहुत सारे लैपटॉप अवेलेबल हैं, तो मुझे ये जानना चाहिए कि कौन-कौन सी कंपनी का लैपटॉप अवेलेबल है ताकि बढ़िया लैपटॉप मैं परचेज कर सकूं। नेक्स्ट, मुझे सिर्फ स्टैंडर्डाइज गुड्स खरीदना चाहिए। अब सर अच्छे क्वालिटी का गुड्स कैसे पता लगेगा? तो आप अगर आईएसआई मार्क देखो किसके अंदर, अगर आप इलेक्ट्रिकल गुड्स खरीद रहे हो, अगर आप कोई फूड प्रोडक्ट खरीद रहे हो तो एफपीओ मार्क जरूर देखो, अगर आप ज्वेलरी वगैरह ले रहे हो तो हॉलमार्क जरूर देखो, ठीक है। ये आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटीज है कंज्यूमर। ओके, Learn about the risk associated with the product and services. Okay, यानी सर अगर मैं कोई चीज लेने जा रहा हूं तो मैं उसमें सीखूं कि उसको यूज कैसे करना है। जैसे सर दिवाली में आप क्रैकर्स लेके आ रहे हो, अब भाई पता तो कर लो कैसे छोड़ना है उसको, हाँ पता चला रॉकेट ऊपर छोड़ना था, छोड़ यूं दिया, ठीक है। Read labels carefully so as to have information about prices etcetera. Means कहता है कि जो भी आप प्रोडक्ट खरीद रहे हो तो आप उसकी लेबल्स को, यानी जो इसमें इंफॉर्मेशन लिखी हुई है उसको पढ़ो। इंफॉर्मेशन जब आप पढ़ोगे तो आपको क्या पता लगेगा, प्राइजेज, उसमें वेट क्या है, मैन्युफैक्चर कब हुआ था, एक्सपायरी डेट कब है, ये चीज आपको पता चलेगा। Assert yourself that you are engaged in a fair deal. Means आप कभी भी कोई गुड्स एंड सर्विसेज को खरीद रहे हो तो आपको फेयर डील रखना है। फेयर डील का मतलब सर, मान लो आपको सेलर बोल रहा है कि ये चीज एक लाख रुपए का है, इसमें दस हजार रुपए जीएसटी लगेगा ऊपर से, तो सेलर बोलता है कि भैया बिल मत कटवाना, काम हो जाएगा, बिल मत कटवाना, जीएसटी नहीं लगेगा। तो इस तरह की धोखाधड़ी में आपको नहीं आना है, आप जीएसटी कटवा लेना भैया, सरकार को टैक्स दे देना, क्योंकि अगली बार जब दिक्कत आ गई ना अगर उस प्रोडक्ट में बिल नहीं कटवाया तो आपको दिक्कत आने वाली है, दस हजार के पीछे एक लाख रुपए का नुकसान हो जाएगा। तो आपको डीलिंग क्या रखना है, फेयर रखना है। Next, ask for cash memo on purchase of goods और सर्विसेज। भाई बिल नहीं लोगे तो जब तक क्या होगा, बिल नहीं लोगे जब तक तो ये प्रूफ ही नहीं कर पाओगे कि आपने कोई गुड्स खरीदा है या कोई सर्विसेज अवेल किया है। तो आपको प्रूफ चाहिए, है ना, सोर्स डॉक्यूमेंट चाहिए यहाँ पे। Next, file a complaint in an appropriate consumer forum. अगर आपके साथ कोई भी समस्या है तो आप कंप्लेंट फॉर्म करोगे कहां पे, अप्रोप्रिएट कंज्यूमर फॉर्म के अंदर। छोटे से छोटे अगर नुकसान भी आपको हुआ है, जब भी आपको कंप्लेंट फाइल करना है आपको चूकना नहीं है, ठीक है sir. Form consumer societies which would play an active part in educating consumer. जैसे क्या करते हैं कि महिला लोग ना महिला समिति बना लेती हैं, क्योंकि वहां पर उनको महिला का एम्पावरमेंट क्या होता है उन सारे चीजों के बारे में एजुकेट किया जाता है। तो वैसे ही आप कंज्यूमर सोसाइटीज बना लो जहां आपको टाइम टू टाइम क्या किया जाएगा, एजुकेट किया जाएगा, आपके राइट्स क्या है, इन चीजों के बारे में बताया जाएगा, ठीक है। रेस्पेक्ट द एनवायरमेंट, और जो आपकी एनवायरमेंट है उसका रेस्पेक्ट करना है आपको, उसमें कोई वेस्टेज यानी कूड़ा कचरा इस तरह का चीजें आपको नहीं फैलाना है, पोल्यूशन नहीं फैलाना है। तो ये ये कंज्यूमर आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटीज है जिसको आपको ध्यान में रखना है। Next is redressal agencies under the consumer protection act 2019। यानी सर अगर किसी कंज्यूमर को कंप्लेन करना है सेलर के खिलाफ तो वो कहां पे कंप्लेन कर सकता है? तो कंज्यूमर डिस्ट्रिक्ट फॉर्म के अंदर, स्टेट कमीशन के अंदर और नेशनल कमीशन के अंदर कंप्लेन कर सकता है। तो अब मैं इनके बारे में कुछ डिफरेंस को हम जानते हैं। देखो डिस्ट्रिक्ट फॉर्म के अंदर कंपोजिशन कैसे होता है, मींस डिस्ट्रिक्ट फॉर्म के अंदर कौन-कौन होते हैं। तो डिस्ट्रिक्ट फॉर्म के अंदर एक प्रेसिडेंट है, ठीक है, दो अदर मेंबर्स होते हैं, जिसमें से एक मेंबर जो वुमेन जरूरी है होना, यानी एक प्रेसिडेंट है, दो अदर मेंबर्स होते हैं और एक का वुमेन होना जरूरी है। स्टेट कमीशन के अंदर देखोगे तो एक प्रेसिडेंट है और दो अदर मेंबर होते हैं, जिसमें से एक का वुमेन होना जरूरी है, ठीक है। नेशनल कमीशन के अंदर क्या होते हैं, एक प्रेसिडेंट है और चार अदर मेंबर्स होते हैं, जिसमें से एक का वुमेन होना जरूरी है, ठीक है सर। अब प्रेसिडेंट कौन हो सकता है सर डिस्ट्रिक्ट फॉर्म के अंदर? तो डिस्ट्रिक्ट फॉर्म के अंदर कोई भी वर्किंग या रिटायर्ड जज ऑफ अ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, यानी कोई भी वर्किंग या रिटायर्ड जज हो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का, वो प्रेसिडेंट हो सकता है। स्टेट कमीशन के अंदर सर कोई भी वर्किंग या रिटायर्ड जज हो हाई कोर्ट का, तो वो क्या हो सकते हैं, प्रेसिडेंट हो सकते हैं। और नेशनल कमीशन के अंदर कोई भी वर्किंग या रिटायर्ड जज हो कहां के, सुप्रीम कोर्ट के, तो वो क्या हो सकते हैं, प्रेसिडेंट हो सकते हैं नेशनल कमीशन के अंदर। अब प्रेसिडेंट का अपॉइंटमेंट कौन करेगा सर? तो डिस्ट्रिक्ट फॉर्म के अंदर जो प्रेसिडेंट अपॉइंट होते हैं वो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट होते हैं। स्टेट कमीशन के अंदर यहां भी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट होते हैं और नेशनल कमीशन के अंदर यहां सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट होते हैं, ठीक है सर। डिस्ट्रिक्ट फॉर्म का जुरिडिक्शन क्या है सर? देखो यहां पर जो जुरिडिक्शन है वो ये है कि ये कौन-कौन से कंप्लेन को देख सकते हैं, जहां पर कंप्लेन में जो value of goods and services है अप टू वन करोड़, एक करोड़ तक है या एक करोड़ से कम है, तो वो इस चीज को देख सकते हैं, इस कंप्लेन को अपने हाथ में ले सकते हैं। स्टेट कमीशन ये क्या कर सकते हैं सर, जो value of goods and services अगर एक करोड़ से ऊपर है, यानी दस करोड़ तक, एक करोड़ से ऊपर लेकिन लास्ट कहां तक, दस करोड़ तक, तब ये कंप्लेन को देख सकते हैं। नेशनल कमीशन में क्या होता है सर कि अगर value of goods and services exceed करता है दस करोड़ से ऊपर, तब ये कंप्लेन को हैंडल करें, ठीक है सर। अब सर अपील अगेंस्ट ऑर्डर, मान लो हमने डिस्ट्रिक्ट फॉर्म के अंदर कंप्लेन कर दिया, अगर मैं डिस्ट्रिक्ट फॉर्म के मीन्स जो डिसीजन है उससे सेटिस्फाइड नहीं हूं तो मैं नेक्स्ट अपील कर सकता हूं कहां पे, स्टेट कमीशन को। तो अगर मैं डिस्ट्रिक्ट फॉर्म के, अ, जो डिसीजन है उससे सेटिस्फाइड नहीं हूं तो मैं 45 डेज के अंदर, जैसे ही डिस्ट्रिक्ट फॉर्म ने मुझे ऑर्डर दिया उसके 45 डेज के अंदर मैं स्टेट कमीशन को अपील कर सकता हूं, ठीक है सर। अगर मैंने स्टेट कमीशन को अपील किया तो उससे भी अगर मैं सेटिस्फाइड नहीं हूं तो मैं क्या करूंगा, 30 डेज के अंदर मैं किसको अपील कर दूंगा, नेशनल कमीशन को। सर अगर मैं नेशनल कमीशन से भी सेटिस्फाइड नहीं हूं तो मैं 30 डेज के अंदर सुप्रीम कोर्ट में मैं अपील कर सकता हूं। तो ये आपको ध्यान रखना है कि कहां कहां आप अपील कर सकते हो।
नेक्स्ट है कि सर हमें कौन-कौन से मार्क को देखकर अपने प्रोडक्ट को खरीदना चाहिए जिससे हमें क्वालिटी का एश्योरेंस मिलेगा। तो देखो आईएसआई मार्क, यानी आईएसआई मार्क ये रहा आपका, जब भी आप कोई भी कंज्यूमर ड्यूरेबल प्रोडक्ट खरीद रहे हो या इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को खरीद रहे हो तो आप आईएसआई मार्क को देखकर खरीदना, ठीक है। एग मार्क कब देखना है? अगर आप कोई एग्रीकल्चर कमोडिटीज या लाइव स्टॉक के प्रोडक्ट खरीद रहे हो जैसे oil, fat, cereals, pulses, spices, honey etcetera, तो आपको क्या देखना है? एग मार्क देखना है। नेक्स्ट है बीआईएस मार्क, यानी बीआईएस का जो होल मार्क है, अगर आप गोल्ड ज्वेलरी वगैरह जो आप ले रहे हो तो बीआईएस का होल मार्क जरूर देखकर लेना। Next wool mark, wool mark क्या बताता है कि सर वो सिग्निफाई करता है 100% प्योर वुल। तो वुल के जब प्रोडक्ट ले रहे हो तो आप 100% ये देखकर ही लोगे। इको मार्क, इको मार्क बताता है फ्रेंडली एनवायरनमेंट प्रोडक्ट के लिए, जैसे कोई भी आपका पेपर है, पैकेजिंग मटेरियल है या टेक्सटाइल है, ये इको फ्रेंडली है, तो इस चीज को आपको देख के लेना है इको मार्क। नेक्स्ट आता है FPO mark, mark on the container of food product, यानी एफपीओ मार्क किसके लिए? फूड प्रोडक्ट के लिए, जैसे jam, jelly, pickles, fruits, juices, soft drink etcetera, तो आपको एफपीओ मार्क देखकर ही लेना है। तो ये पूरा लेक्चर मैंने आपको कंप्लीट समझाया जो कि आपके एग्जाम में आने वाला है। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो जरूर से जरूर लाइक करना, ज्यादा से ज्यादा चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर करो। Thank you.